प्रधान मंत्री मोदी के अनुसार इस समय देश में अमरित काल चल रहा है इससे पहले वीवे अमरिका की धर्ती पर भारत में सब जंगासी बता चुके हैं निश्चिती, मोदी जी और उनके उद्योगपती मित्रों के लिए सब कुछ शांदार है पर क्या बाकी देशवासी भी ऐसा ही महसूस करते हैं? अगर देश की जंता की बुनियादी जरूरत की बात करें तो दो वक्त का भोजन सबसे पहली और एहम जरूरत होती है पिछले लगबग एक साल से खाने पीने की वस्तों में जिस तरह की बेतहाशा बृती हुई है उसने गरीब और मध्यमबर की कमर तोड़कर रख दी है खाने का तेल, राजमा, काबुली चना, चावल, ओहा, ताले, आटा, मैदा और यहां तक की नमक जैसी वस्तों में 32 प्रतिशत से 100 प्रतिशत तक की बढ़ुतरी दर्च की गई है यानि एक तरफ घर के किराने की सामान में ही 45 प्रतिशत की महंगाई हुई है और दूसरी तरफ देश की 84 प्रतिशत जन्ता की आए में गिरावटाई है मोधी राज में आन जन्ता इस दोहरी मार को जेनने के लिए मजबूर है हाल ही में डीजल के ठोक मुले में 25 प्रतिशत की बढ़ोतरी दोहरी मार का काम करेगी और सभी चीजों के काम और ज़्यादा बढ़ेंगे इन सब के बीच भाजपा और उनकी सरकार फिल्म प्रमोशन और धर्म जाती मजभ़ब की राजनिती में व्यस्त है जनता त्रस्त है भाजपा मस्त